दोस्तों रोमिंग रोबस के साथ चलिए एक और बहतरीन सैरस्थल का अनंद ले दिवे मंदार गिरी पहाड़ियों पर यह बैंगलोरु से लगभग 65 किलोमेटर और तुमकुरु से लगभग 13 किलोमेटर दूर है रोड कंडिशन परफेक्ट है जहां बैंगलोरु से लेड़ घंटे की ड्राइव लगेगी यह जगह एक दिन की यात्रा के लिए एक परफेक्ट डेस्टिनेशन है यह स्थान बेसिकली जैन विरासित मंदिर के लिए जाना जाता है और पंडितान हली नमक गाउं मिस्थित है यहां बहुत सारे आकर्षण है और हम एक एक करके सारी जगह को एक्स्प्लोर करेंगे मोरपंख वाले गुरु मंदिल से शुरुवात करते हैं जहां एक खूपसूरत लॉन भी है यह एक मेडिटेशन हॉल है जहां पूरे हॉल में चंदरनाथ तिर्थकर का पेइंटिंग सजा है यहां बैट कर हम मेडिटेशन कर सकते हैं इस अनोखे अधुत्य जैन मंदिर को यूनिक वर्ल्ड रेकॉर्ड से सम्मानित किया गया है चलिए चंदरनाथ तिर्थकर प्रतिमा के पास चलते हैं यह प्रतिमा 80 फीट उची है और सबसे उची जैन प्रतिमाओं में से एक है यह एक पूजास्थल है और इसलिए यहां हम टूरिस्ट को साथ सज्जा और सुच्छता बनाई रखना चाहिए इसके बाद हम मंदार गिरी पहाड़ियों के लिए अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं स्टैचू देखने के बाद हम आटो स्टैंड के और बढ़ते हैं आटो परेटकों को मंदार गिरी पहाड़ी के उपर और जिल तक ले जाता है आपको यह एक आर्क दिखाई देगा जो पहाड़ी और लेक तक जाने का रास्ता है और यह पहाड़ीयों पर चढ़ने के लिए पत्थरों पर कार्वड सीडिया है यह लगभग 450 सीडिया है जो धिरे धिरे क्लाइम किया जा सकता है यह सीडियां दोपहर के समय अधिक गर्म हो जाती है इसलिए सुबह जल्दी यह शाम को चढ़ने की योजना बनाए ड्रस्ट ने यहाँ एक आर्टिफीशियल कल्पतरू व्रिक्ष बनाया है और यह मानव निर्मित सबसे बड़ा व्रिक्ष है बोध गया व्रिक्ष जैसा दिखता हुआ जहाँ बुद्ध को ग्यान प्राप्थ हुआ था यहाँ चार प्राचीन जैन मंदिर और एक शिला लेक भी है जैन धर्म में रूची रखने वालों के लिए मंदिर परिसर धर्म के इतिहास, मान्यताओं और स्थापत्य शैली के बारे में जानने का अवसर प्रदान करता है का का यहाँ प्राप बार प्राप बारे में जानना है और एक बार जब आप मंदिर के पीछे पहुँचते हैं तो आपको सुन्दर, माई डाला जील और संसेट पॉइंट दिखाई देंगे आप पहाडी की टॉप पर ठंडी हवा का आनन्द ले सकते हैं और समय अनुसा, सन्राइज या संसेट का आनन्द भी ले सकते हैं मंदार गिरी हिल के बाद यहां एक सुन्दर जील है यह वो सडक है जो जील तक और पहाडी के नीचे तक जाती है हमें सडक के किनारे पार्क करना होगा और जील तक पैदल चलना होगा सभी स्थान फोटोग्राफी के लिए बेस्ट है और इन्हें अपने स्मृती में भी क्याद करें इस शांत जील के पास हम कुछ समय फैमिली टाइम बिता सकते हैं यह जगह उतनी मशूर नहीं है इसलिए भीड भार भी कम है और यहां कमर्शिलाजेशन भी नहीं हुआ है चाट आइटम फल और नारियल के स्टाल्स है यहां और चाई नास्ते के लिए एक छोटा सा कैंटीन भी है प्रक्रती के साथ शांती पुन दिन बिताने के लिए यह एक बहुत ही अच्छी जगह है हमारे वीडियोस को देखने के लिए धन्यवाद और हम आपसे मिलेंगे हमारे निक्स्ट ब्लॉग में कर दो दोग्टाने के लिए उड़िए। कर दोग्टाने के लिए चारव झाल है कर दोग्टाने के लिए। झाल झाल